अल्राइट चैक इट आउट गाईज स्वागत है आपका स्टोन टैग में दोस्तों आज हम बात करेंगे शाओमी की तरफ से इंडिया में लॉंच होने वाले एक और ने लेटेस्ट 5G स्मार्टफून के बारे में जो के शाओमी पोको F4 तो आज की इस वीडियो में हम बात कर करेंगे लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पे नहीं है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस मुबैल के डिस्प्ले के बारे में जिसमें 6.67 इंचिस क आपको देखने को मिलेगी और content watching में भी आपको काफी अच्छा experience इस मुबैल में देखने को मिल जाएगा अगर बात करें इस मुबैल के बिल्ट के तो इस मुबैल में glass front होगा और back और frame इस मुबैल में आपको plastic का देखने को मिलेगा जिससे कि आपको इस मुबैल में classy look दे आपको देखने को मिलेगा चिपसेट snapdragon 870 5G होगा जो कि gaming और video editing के लिए best रहेगा अगर बात करें इस मुबैल के GPU के तो इस मुबैल में adreno 650 GPU आपको देखने को मिल जाएगा जिससे कि आपको gaming graphics में कोई भी issue देखने को नहीं मिलेगा overall देखा जाए तो इस मुबैल का platform camera की जिसमें 64, 8 और 2 megapixel का triple camera setup आपको देखने को मिलेगा camera feature में इस mobile में HDR का feature भी होगा अगर बात करें main camera की video quality की तो आप इस mobile से 4K 1080p और 720p में अच्छी quality की photos और video shoot कर सकते हैं अगर बात करें selfie camera की तो इस mobile में 20 megapixel का front camera आपको देखने को मिलेगा और front camera की video quality 1080p होगी overall देखा जाए तो इस mobile का camera segment भी काफी कमाल का आपको देखने को मिल जाएगा आप चलते हैं इस mobile के अगले segment की तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस mobile की memory के बारे में सबसे बहले बात करते हैं इस mobile के card slot की तो इस mobile में card slot नहीं होगा internal memory 256GB होगी अगर बात करें इस mobile के RAM की तो यह mobile बस आ नहीं होगा अगर बात करें fingerprint sensor की तो इस mobile में fingerprint sensor आपको side mounted देखने को मिलेगा इसी के साथ आपको इस mobile में compass proximity और gyroscope जैसे सारे sensor देखने को मिल जाएंगे अब बात करते हैं इस mobile के battery के बारे में 2.0 tab c USB port आपको देखने को मिलेगा और infrared port का feature इस mobile में नहीं होगा अगर बात करें NFC के तो इस mobile में NFC का feature आपको देखने को मिल जाएगा अब चलते हैं इस mobile के सबसे important segment के तरफ जिसमें बात करेंगे इस mobile के color price और release date की सबसे बात करते हैं इस mobile के color की तो यह mobile आपको black, gray और green color में देखने को मिलेगा, इंडिया में इस mobile का price 24,990 होगा, अगर बात करें इस mobile के release date की तो यह mobile 23 जून को release हो जाएगा, overall देखा जाए तो काफी अच्छे feature आपको इस mobile में देखने को मिल जाएंगे, मेरे recording यह mobile gaming और video editing के लिए best रहेगा, अगर आपका budget 25,000 के आसपास है तो यह mobile आप ले सकते हैं, अब सबसे आकर में बारी आती है इस mobile के rating की, तो इस mobile के सारे feature को देखते हुए, इस mobile के stone rating होगी, 8 out of 10, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like share जरूर करना, और चैनल को subscribe करके bell notification को भी on कर लेना, और comment करके बताना है, इस mobile का सबसे अच्छा feature आपको कौन सा लगा, तब तक के लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में